तो अभी देखे फ्रेंट का भी नास्ता वेरा हो गया है बस अब मैं जारी हो खाना बनाने की त्यारी कर आज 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 जल्दी चित्टी हो जाएगा क्योंकि बोलग जल्दी स्कुल गया है और बहुत तेज दूप में गर्मी उतनी जादा नहीं लग रही है और बहुत गरम हवाज चल रहा है दूप बहुत तेज है इसी वज़ा से और अच्छा हुआ कि बच्चों का जल्दी चुटी हो जाएगा क्योंकि इतना तीज अभी मैं घर के अंदर हूँ दर्वाजा ही भ खुजबू आरहा है कहां परें खोजो पाता है कहां परें पता है तो अरे बेग वे उतारो मामू चले गाएं नहीं नहीं पूछ लो बाबू से पूछ लो बाबू मामू चले गए ना हाँ तो पतरातू गया है तो पतरातू गया है मामा आय थे मामा आय थे पतरातू चले गया क्या हुआ यह आ रहे है यह है यह है यह है यह है यह है यह क्या है । नहार है पगली यहाँ पर बच्चे आते ही उनको घर में न मतलब मेरे भाई नहीं दिखा उनके मामा तो बस वो लोग खोजने लगे कि कल के जैसे जरूर ये छिपे होएंगे लेकिन वो नहा रहा था और आपने देखा मेरा आयांस कितना जड़ा खुल सुझाता है सभी बच्चे को देखा न ये तो अभी देखी फ्रेंट्स दुपहर का टैम हो गया है और अभी सब को मैंने खाना अगेरा खिला दिया है बच्चे जल्दी उठे थे इसकोल जाने के लिए तो वो लोग सोगा ह और अभी आयांस नहीं सोया है वो खेल रहा है अपना और वो सुभाई सो के उड़ गया है दस ग्यारा बज़े के टाइम तो मैं भी जारी दुपहर का बरतन दोने के लिए और देखोंगे मैं भी थोड़ा आराम करूंगे फिर उसके बाद हम लोगो कहीं जाने का प्लैनिं हो गया था और हमें कहीं निकलना भी था तो देखिए हम सब रेडी हो गया है और आसी ना यह आयांस का मैं पानी भर के लिए के जारी हूं इस बोतल में तो यह अपने गले में टांग लिए तो चोटी बच्ची लग रही है वैसे यह आयांस हम लोग जाएंगे तो प्यास इदर तो फाइनली हम लोग निकल गया है और यह देखिया आसी क्यों खूसे अभी आपको परदा चल जाएगा वहां जाने के लिए काफी दिनों से यह लोग बोल रहे थे कि चलिए ममी चलिए ममी और यह देखिए यहां पर ना मतलब बहुत तेज गर्मी थी दूप थी इ क्योंकि फिर वहां पर भी बहुत गर्मी में कहां घुमने का ज्यादा मन करता है इसी वज़े से ज्यादा एंज्योई नहीं कर पाते हैं और अभी इतना अच्छा मौसम तो हम लोग यहां पर आ चुके हैं यह है हमारे सिटी में एक नया पार्क ओपन हुआ है और यहां हम ओपन हुआ है और इसका इसी मंत ही ओपनिंग हुआ है इस गार्डन में हमें एंट्री गेट से जाना पड़ेगा तो आपे टिकट भी लगते हैं ददद सुर्पया सबका बच्चे रहे चाह बड़े रहे तो सबका लगेगा सेफ तीन साल से चोटे बच्चों करने लगेग तो यहां पर यह जो है ना यह जो रामगर में है यह पार्क और यह जारखंड पड़ता है आप सब हमें सब उसते अप कौन से सहर से हो तो फ्रेंस मेरा स्टेट का नाम है जारखंड और यह रामगर सहर में यह एक नया गार्डन है जादा बड़ा नहीं है जादा छोटा न जगहां ज्यादा घूमने की जगह नहीं है और सहर के मुकाबले लेकिन अब देखे धीरे धीरे ना यहां पर भूस सारे हो जाएंगे मंदीर वगेरा बहुत सारे हैं यहां पर लेकिन ऐसे बहुत मतलब कि तो यहां पर ना जब यह ओपन वैने तो आज पास के सभी लोग बहुत संदर लग रहा था जब हम लोग आयन ऐसे लगता है कि हम लोग जननत आ गया है इतना अच्छा मौसम हो गया था इतना ठंडी हवा चल रही थी क्योंकि इतनी जाधा गर्मी थी आज के दिन में घर में ऐसे लू चल रहा था गरम हवा और यहां पर आते ही आप सब सो है मेरे टाएपकर यहां फिर जो मतलब है कि यह बहुत मजबूत जो इनसान होते है जूल पाएंगे यह लग रहा हुआ आपको बहुत चोटा लेकिन स्केमरे पर ही ऐसा लाग रहा ग पर बहुत मामुली सा है बहुत छोटा सा है लेकिन नहीं सामने से बहुत चाल था ये और पताए कि मैं इतना चोटा सकreas हुआता लगाधैं लग रहा था लेकिन यहां पर कहा नहीं लोगहँचे कि बहुत कम तो और सब जाते लोग ने इन्हें को देख रहे थे और जैसे कि हम लोग थोड़ा ना घर में हलकेल की धूपती उसी टैम निकले थे लेकिन यहां आने के बाद इतना ज्यादा सुकून इतना अच्छा लग रहा था इतनी अच्छी हवा चल रही थी खुला जगा था और यह जो जो ओपन हुआ है यह बहुत आउटसाइड हुआ है बहुत अच्छे एंवारिमेंट में यह हुआ है यहां पर ज्यादा गाड़िया और नहीं चलती है और मतलब कि आप अगर आना चाहते हो नहीं तो आप आ सकते हैं अगर आप रामगर के हैं खास तो आप जरूर आईए और क्या पता आप आप घूम भी लिये होएंगे तो मुझे तैसा लगदा है क्योंकि हम लोग बहुत बात में गया है सब लोग घुम चुके यहां के लोग तो इस पैसली बहुत लोग घुम चुके यहां पर ना बच्चों के लिए काफी अच्छे जूले थे और मतलब कि यह वाले जो है ना यह एक बड़े लोग के लिए था और एक छोटा भी था जिसमें बच्चे जूल सकते हैं मतलब कम हाइट वाला था और यहां पर देखिए अब हम लोग आगे निकले और जो हो लोग जूल रहे तो उनको देखके हमारी हार मेरी हालत खराब हो गई थी कि बहुत लोग ऐसा नहीं करते हैं सब लोग देख रहे थे एंजोई कर रहे थे पर जूल नहीं रहे थे और मैं यहां पर टिकट पूछने गई थी जूलना वोलना तो था नहीं क्योंकि बच्चों के लिए अलग था इसपेसली वह छोटे हैट का इधर देखिए साइड मे लग रहा था बहुत उचा था इसी वज़े से यहां पर मैं जब इनकी इसकी प्राइस पुछी ना तो यह डेर सो रुपया पर हैड ले रहे थे और यह ना साइद दो बार या तीन बार ऐसे जटके दे रहे थे उसके बाद हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं और पूरा जो पार्क है वह हम लोग घुमते हैं यहां पर दो एलिफेंट थे बहुत अच्छा ग्रीन आर्टिफिसिल ग्रास का यह बना हुआ था और यहां पर हम लोग कुछ फोटो क्लिक कर रहे थे और आदेते के पापा मेरे वीडियो सूट कर दे रहे थे तो बस हम लोग पूरी गर्में इतनी जादर गर्मी लगती है इसे 23 मेरे घर में बहुत जड़ा गर्मी लगती है क्युक्य सीलन वाला घर है उसके बाद देखिए जै में निकली बहार तो मुझे बहुत अच्छा लगने लगा इसलिए मैं कहा रही है कि मुझे यह जननत से कमनी लग रहा था खासकर मौसम इतना अच्छा था ना मेरा मनी निकर रहा था कि मैं घर वापस जाओ ऐसा लग रहा था और फिर हम लोग चारो तरफ घुमते हैं यहाँ पर बच्चों के लिए काफी अच्छा था बड़ों के लिए भी का बड़ा सा अंदर है जब कि अधर गाड़ी अगर आपने पर्शनल यहाँ पेना बहुत लोग आ रहे थे बहुत लोग आ रहे थे जबकि संडे का दिन नहीं सटर्डे और संडे के दिन में काफी ज़्यादा भीर होती है यह मेरे हजबन बताते हैं मुझे कि काफी इसलवारी जो फिर गार्डन का यह जो कोर्टे रामगर का जो कोट होता है वह कोट के बराइन हंचावरा जो कोटं में हो और आप लोग जरूर यहां पर आईएगा अगर आप गोला तरफ के हैं और मेरी वीडियो देखते हैं तो ग्राम गर के आसपास के तो जरूर आईएगा अच्छा लगेगा और यहां पर देखिए फ्रेंड्स यह जो बच्चों के झूले हैं और जहां पर जूड़ा था ना देर सो रुपय पर हेड़ था तो समझ में आता है कि चलो वो जूल वो थ्वासा डिफरेंट है अलग है और बच्चों के जूले जो हुआ पे थे ना उसमें भी एंट्री के लिए पैसे ले रहे थे बच्चों के हिसाब सकर एक बच्चा जाएगा तो साइद सतर रुपया था यहां फिर 50 रुपया था मुझे याद नहीं है और खेर कोई बात नहीं तो फिर यहां पर तो इतने सारे और जूले थे तो यहां पर बच्चे जूल रहे थे मैं जादा देर नहीं उनको जूलने बोरी थी कि थो ठोड़ा थो सभी जूले जूलो और चुलो घर क्योंकि ऐस स्थां उसके बाद अंधेरा हो जाता है और यहां पर मेरे दोने बच्ची बहुत चछी से लगा दिया है और जब रात में तो और ज़्यादा अच्छे लग रहा था यहां पर घुमने और हम लोग पूरा घुम भी नहीं पाते हैं अयान से बार बार भाग मतलब वह गोदी में तो रहे गाने वाला बच्चा है नहीं तो रह भी नहीं रहा था तो चल रहा था और इतनी भीड में ऐसे हमें छोड़ द अच्छे का इधर उदर वो खेलने के उसको चोटना लग जा और यहां पर देखिए जो एक्सरसाइज हो अगरा यह आजकल हर जगह हर जगह आपको यह मिलेंगे और यह देखिए लाइट से जल गई है और जब लाइट चल गई थी हलका अंधेरा हो गया था ना तो बहुत यहां पर अच्छा लग रहा था और देखिए मेरा अयांस दोर तो मैं पर बैटने की जगहा भी था लाइकर शहार ऑंबुद्धफ को बहुत पखेलने का मने का था ऐसी लग बोःग हो आपकर देखिए जब हम लोग घर जा रहे थे तो बच्चों को खेलते-खेलते भु पिना एंजॉय करना तो यहां पर बहुत साइज जीजे मिल रही थी खाने पीने की जो चीजे मिल रही थी यहां पर इस्टोर लगे वे थे आइस क्रीम अगेरा मैंने नहीं खाने दिये क्योंकि मौसम ठंडी हवा चल रही थी तो मुझे लगे कहीं बारिस ना हो जाए तो मौसा लिया बच्चे दोनों मेरे पकोड़ी खा रहे हैं और मेरा भाई ममोज और आदित के पापा भी ममोज खाये थे आइस क्रीम मैंने नहीं खाने दी और आसी को आइस क्रीम बहुत पसंद है मुझे भी पसंद है पर मैं मौसमन का के अभी गर्मी है फिर तुरंद बारि कि अभी हम लोग घर पहुंच गया है फिर घर से अच्छा खासा यह दूरी पर था तो आने जाने में ही टायम भी लग जया और यह दिखे आयांस भी यह इतना खेला हुहां पर जाके कि पूरा यह थक गया है दो फ्रेंस इस वीडियो कहीं पर मैंन करती हम फिर मेंग अच् झाल